स्वागते दोस्तों आपका हमारी यूट्यूब चैनल इंवेस्टेटा में दोस्तों मुच्वल फंड प्लान के अंदर अगर हम स्टार्टिंग टाइम में अपने पैसे को नवेश करते हैं और हमारे पास कम पैसे हैं नवेश करने के लिए टेकनिसी से हमें एक बड़ा फंड बनाना है तो इस वक्त हमारे पास मुच्वल फंड के काफी बैतीन आप्शन मौजूद हैं जहां पर हमें कम पैसे नवीश करने होते हैं और उसी से हम एक बड़ा फंड भी बनावाते हैं। क्युकि दोस्तों पिछले 5 साल से मुचल फंड प्लान के अंदर हमें कमाल का रिटन मिला है और यहां पर इस वक्त भी हमारे पास एक जबर्दस्त मुका है पैसे को नवीश करने का। और यहां से अगर हम कम पैसे भी डालते हैं एक 23 mutual fund टान के अदर और हमारा के एक बड़े fund बनाने का target है तो उसे भी हम आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं. क्योंकि जिन दोकोंने आपसे दस बारे सार पहले mutual fund टान के अंदर 57,000 रुपे भी नवेश किये आज उनके पास दोस्तो एक बड़ा fund है क्योंकि mutual fund टान के अंदर हमें बहुत सारे ऐसे fund है जिन्होंने compound return 30% से भी जाता दिया है यही वज़ा है कि अगर हम आज mutual fund में पैसे को डालते हैं तो यहां से भी हम अपने बड़े fund प्राने के target को पूरा कर सकते हैं क्योंकि दोस्तो अगर आप response saving scheme में safe investment के लिए पैसे को नवेश करते हैं तो वहाँ पर आपको 7% से जादा ब्यासतर नहीं मिल पाएगी और अगर आपका long time पैसे नवेश करने का target है तो उसे भी आप पूरा नहीं कर पाएंगे क्योंकि mutual fund plan के अंदर यहां पर compound return मिलता है जिससे हमारे कम पैसी की value पी काफी तेज़ीते बढ़ जाती है तो दोस्तों वो लोग जिनके पास जादा पैसे नहीं है नवेश करने के लिए और वो कम पैसे नवेश करके अपने बड़े fund प 50 रुपे का नवेश करते हैं तो इससे आप 8 करोड रुपे का एक बड़ा fund भी बना सकते हैं देकिन इसके लिए आपको यह देखना होगा कि आप जिस mutual fund plan में पैसे को नवेश कर रहे हैं उसका portfolio कैसा है उसके अंदर आपको future में कैसी growth मिल सकती है या फिर आप आज पैसा न नवेश करके जादा unit हासिल कर सकते हैं और दोस्तो long time में इसका काफी अच्छा benefit आपको मिल जाएगा तो आज हमें एक ऐसा ही दमदार fund लेकर रहे हैं जिसके अंदर आप कम पैसे यानि सिर्फ 48,725 रुपे का नवेश करके भी 8 करोड दो लाख रुपे तक fund बना सकते हैं और आपका feature का कोई भी बड़ा target क्यों न हो उसे भी आप इस amount से आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं तो दोस्तो वीडियो में हम पूरी detail समझेंगे calculation के साथ और देखेंगे कि कैसे आप पैसे को नवीश करके अपने target को पूरा कर सकते हैं लेकिन उससे पहले आप से रिक्वे प्लान है अगर हम उनके return की बात करें तो पिछले 18 साल से small cap fund के अंदर हमें सबसे 32 return मिला है और इस fund के भी अगर हम return की बात करें तो आप देख सकते हैं कि fund का English return 36.50% से जाब है यानि यहां पर लगतार इस fund ने पिछले 11 साल से काफी 13 return दिया है दोस्तो इस small cap के डियरी का यह जादा पुराना fund नहीं है लेकिन उसके बावजूद fund का return काफी बहतर है और दोस्तो अगर हम सिर्फ 6 महिने की भी बात कर लेते हैं तो fund के अंदर 28.36% का return मिला है और एक महिने में भी fund ने 6.44% का return दिया है यहां पर दोस्तो 6 गस्त को market में correction के विज़ा से काफी नीच यहां पर दोस्तो इस fund में हम 48.750 रुपे का नवीश करते हैं 28% return अगर हमें मिलता है और यहां पर दोस्तो हम इस पैसे को नवीश करते हैं सिर्फ स्टार्टिंग 6 साल के लिए तो 6 साल में यहां पर 48.750 रुपे का नवीश करके हम 2.14.000 रुपे का fund बनाएंगे और 1.35.000 का इस में रिटन होगा लेकिन दोस्तो अगर हम 12 साल तक पैसे को डालते हैं तो फिर हम 487.750 रुपे से 9.492 रुपे का fund बनाएंगे और 94.000 रुपे का इस में रिटन होगा लेकिन दोस्तो अगर हम 48.750 रुपे का नीश करके 41.47.000 रुपे का fund बनाएंगे 40,98,000 रुपे का इसमे रिटन होगा लेकिन दोस्तों अगर हम पैसे को डालते हैं यहाँ पर 24 साल के लिए तो फिर 48,750 रुपे से हम 1.82 लाख रुपे का फंड बनाएंगे और 1.81 लाख का इसमे रिटन होगा देकिन अगर हम पैसे को डालते हैं 30 साल तक तो दोस्तों यहां से हम सिर्फ 38,750 रुपे का निवेश करके भी 8.02.00 रुपे तक फंड पराएंगे और 8.01.00 रुपे का रिटरन इस फंड के अंदर हमें मिल जाएगा जैने कि दोस्तों इस पहते नीचल फंड प्लान के अंदर अगर हम कम पैसे निवेश करते हैं तब भी हम अपने एक बड़ी फंड प्राने के टार्गेट को पूराप कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों अगर हम इस फंड की होल्डिंग की भी बात कर लें तो भारत एलेक्ट्रोनेक्स, वीगार्ड इंडस्टी, त्रिवेनी ट्यूपवाइन, ब्लू स्टार, कॉर रैश्या बैंक यानि कि यहाँ पर दोस्तों यह दमधार कमपनी हैं जिनके अंदर हमें फ्यूचर में भी बहतीन ग्रोथ मिल सकती है और यहाँ पर हम पैसे को नविश करके अपने एक बड़े फंड प्रानी के टार्गेट को भी पूरा कर सकते हैं और दोस्तों गर हम फंड की एकुटी की बात कर लेते हैं तो फंड का जादतर एकुटी में पैसा नविश किया क्या है 93%, डेट फंड में करीब 3.6% और कैश में फंड का 2.7% पैसा यूज किया चारा है जबकि अगर हम एकुटी सेक्टर लोकेशन की बात करें तो अधर सेक्टर की कंपनीज में 23%, कैपिटल गूर्स में करीब 17%, सर्वेसिज, फाइनिस सेक्टर, हेल्थ गेर यानि के दोस्तो जितने भी ये दमदार फेक्टर हैं, उन्हीं के अंदर फंड के जातर पैसे को नवेश किया गया है और दोस्तो इन सभी सेक्टरों में हमें क्रोथ काफी बहतीन मिल सकती है जबकि दोस्तो अभी इस फंड के एनिवी का प्राइस यानि के नेट एसेट वैल्यू का प्राइस ये भी सिर्फ 13 रुपी 65 पैसे है यानि हम जो पैसा नवेश कर रहे हैं और जो भी हाँ पर एनिवी का प्राइस होता है इसी करन्ट प्राइस के हिसाब से हमें यूनिट लॉट की जाती है जबकि 2,141 करोड रुपे फंड के यूएम है फंड के अंदर SIP में आप कम से कम 500 रुपे और लमसम में 5000 रुपे तक नवेश कर सकते हैं दोस्तों हम फंड के expense ratio कर्चे की बात करते हैं तो यह है 0.51% यानि कि आप जो पैसा नवेश कर रहे हैं और जो भी expense ratio होता है ये पैसे काट कर आपको करन्ट एनिवी के पैस से यूनिट लॉट की जाती है देकिन आप जो लमसम पैसाने विश कर रहे हैं उसे एक साल से पहले निकालते हैं तो आपको 1% exit road charge देना होता है जबकि return पर tax होता है 20% का एक साल से पहले लेकिन दोस्तों एक लाग 25,000 से जादा गराप को profit होता है एक साल के बाद तो आपको 12% का LTCG tax देना होता है हम fund management team के बात करते हैं तो सुनील सावंत 2024 से fund को manage कर रहे हैं दोस्तों गर हम बात करते हैं मोतिलाल ओसवाल mutual fund house की तो asset के साब से रेंक 19 नमबर पर है 2009 में ये fund house स्टार्ट हुआता और 11,382 करोड रुपे fund का U.M. है शौट टम में mutual funds के अंदर भरे आपको correction मिले लेकिन अगर आपका target long time पैसे नवेश़ करने का होगा तो फिर आप अपने किसी भी बड़े fund पनाने के target को पूरा कर सकते हैं दोस्तों शॉट टम में आपको correction मिल सकते हैं लेकिन अगर आपका टार्गेट लॉंग टाइम में से नविश्च करने का होगा तो फिर आप अपने किसी भी बड़े फंट बनाने के टार्गेट को पूरा कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो से देटेट कोई कोशन होता है तो आप ज़रूर बताएए अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर ले हैं। धन्यवाद।